हेलो फ्रेंड्स, Vijay's Biology में आपका स्वागत है। आज अपन पढ़ने वाले हैं CAM Plants के इवोल्यूशन के बारे में, Adaptation Of CAM Plants, जिसके अंदर क्रेसुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म पाथवे चलता है। ये पाथवे क्या होता है और ये पाथवे कैसे चलता है, उन सब चीज़ों के बारे में आज बात करने वाले हैं। तो हमने फोटोसिंथेसिस के अंदर सी थ्री प्लांट्स की बात की, जिसके अंदर ऑप्टिमम टेम्परेचर था, ऑप्टिमम सी ओ टू थी और वाटर की कंसंट्रेशन में किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं थी। लेकिन क्या होता है, देखिए कि टेम्परेचर की कंसंट्रेशन अगर बढ़ जाती है तो उसी अनुपात के अंदर सी ओ टू की अमाउंट है वो कम होती जाती है। जैसे कि मान लो टेम्परेचर बढ़ रहा है कंटिन्यूसली और टेम्परेचर बढ़ रहा है तो उसके साथ में सी ओ टू की अमाउंट कम हो जाएगी, और अगर टेम्परेचर बढ़ रहा है तो वाटर की कंसंट्रेशन भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, जिससे वह एरिया रेगिस्तानी एरिया जैसा कोई सिनेरियो बन जाएगा। तो नॉर्मल टेम्परेचर बढ़ा, सी ओ टू की अमाउंट कम हुई, ऑक्सीजन की भी बढ़ी, जिसके अंदर रूबिस्को एंजाइम ने काम करना कम किया या बंद किया, तो सी फोर प्लांट का इवोल्यूशन हुआ। और सी फोर प्लांट के इवोल्यूशन होने की वजह से क्या हुआ, फोटोसिंथेसिस जो है वो कंटिन्यूस हुआ। लेकिन अगर टेम्परेचर उससे भी ज़्यादा बढ़ गया, यानी कि टेम्परेचर इतना ज़्यादा बढ़ गया कि सी फोर पाथवे चलना भी अब इतने आसानी से पॉसिबल नहीं है, और सी ओ टू की अमाउंट भी पहले से और ज़्यादा कम हो गई और वाटर की कंसंट्रेशन भी कम हो गई। अब वाटर की कंसंट्रेशन कम हो गई तो हमने लाइट रिएक्शन के अंदर देखा कि सबसे पहला रोल किसका है, वाटर का है। अगर वाटर ही कम हो गया तो इसका मतलब हो गया कि फोटोसिंथेसिस अब स्टार्ट ही नहीं हो पाएगा, एनर्जी नहीं बनेगी तो फोटोसिंथेसिस स्टार्ट ही होना पॉसिबल ही नहीं है। तो उसके लिए क्या अडप्टेशन किए जाए, हम ऐसा क्या करें कि अपने पास में वाटर है उसकी बचत हो जाए, जितना पानी है उसकी क्या हो जाए, बचत हो जाए। तो उसके लिए, उस इवोल्यूशन के लिए क्या चला है, केम साइकिल चली है, क्रेसुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म पाथवे चला है। इसके अंदर क्या होता है कि वाटर का लॉस जो होता है वो ट्रांसपायरेशन के द्वारा प्लांट करते हैं, यानी कि स्टोमेटा होते हैं। अपन आगे बात करेंगे कि स्टोमेटा क्या होते हैं, क्या चीज़ें होती हैं। ऐसे मान लो पत्तियों के ऊपर एक छोटे-छोटे रंध्र होते हैं, इन रंध्रों के द्वारा जो पानी है वो वाष्प के रूप में बाहर निकलता रहता है। अब वाष्प के रूप के पानी बाहर निकल गया, इसका मतलब वाटर का लॉस हो गया। अब जड़ों के अंदर पानी खूब है तब तो ट्रांसपायरेशन होता रहे, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। लेकिन जड़ों के अंदर पानी नहीं है और फिर भी ट्रांसपायरेशन प्लांट कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या हो गया कि वो नुकसान वाली बात है। तो उस पानी की बचत को कैसे किया जाए। अब ट्रांसपायरेशन होना भी ज़रूरी है, स्टोमेटा से वाटर निकलना भी ज़रूरी है। स्टोमेटा से वाटर निकलना क्यों ज़रूरी है कि जब स्टोमेटा खुलेंगे नहीं तो सी ओ टू अंदर कैसे आएगी, यानी कि आप स्टोमेटा को बंद नहीं रख सकते कंटिन्यूअसली। अगर स्टोमेटा को बंद नहीं रख सकते तो सी ओ टू अंदर नहीं आएगी, और सी ओ टू अंदर नहीं आएगी तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगा। तो इसका मतलब क्या हो गया कि स्टोमेटा को खुला तो रखना पड़ेगा, लेकिन अगर स्टोमेटा को खुला रखा तो वाटर बाहर निकलता है, तो इसका मतलब वाटर का लॉस होता है। आपको दोनों काम करने हैं, वाटर को बचाना है और सी ओ टू को अंदर लेकर के आना है। तो CAM Plants के अंदर एक स्पेसिफिक बात हुई, और वो स्पेसिफिक चीज़ क्या हुई कि स्टोमेटा नाइट के टाइम पे तो क्या हो गई, खुल गए, नाइट टाइम पे खुल गए और डे टाइम में क्लोज हो गए। डे टाइम में स्टोमेटा क्लोज हो गए। अब डे टाइम में स्टोमेटा क्लोज होने का मतलब क्या हुआ कि लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा है और जितनी ज़्यादा लाइट की इंटेंसिटी होती है ट्रांसपायरेशन उतना ज़्यादा होता है। तो डे टाइम में लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा होती है जिसकी वजह से वाटर लॉस ज़्यादा होता था। लेकिन इन प्लांट्स ने क्या कर लिया, डे टाइम में स्टोमेटा को क्लोज कर लिया, तो इसका मतलब अब ट्रांसपायरेशन नहीं होगा, ट्रांसपायरेशन नहीं होगा। नाइट टाइम पे स्टोमेटा खोल लिए तो नाइट टाइम में लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा नहीं होती और ज़्यादा नहीं होने की वजह से ट्रांसपायरेशन भी ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन सी ओ टू है वो अंदर आ जाएगी। अब देखिए एच टू ओ के बाहर निकलने और सी ओ टू के अंदर आने में बहुत ज़्यादा गैप हो गया। बहुत ज़्यादा गैप होने की वजह से इसको बोलते हैं ट्रांसपायरेशनल स्ट्रेस। और ट्रांसपायरेशनल स्ट्रेस होने की वजह से इनमें फोटोसिंथेसिस की रेट है वो बहुत ज़्यादा स्लो होती है। और फोटोसिंथेसिस की रेट बहुत ज़्यादा स्लो होने का मतलब ये हो गया कि इन प्लांट की ग्रोथ है वो बहुत ही कम होती है। इन प्लांट की ग्रोथ क्या मिलेगी, बहुत ही कम मिलेगी। तो ये जो CAM Plants होते हैं, जितने भी आपको रेगिस्तान के अंदर प्लांट देखने को मिलेंगे वो बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े पेड़ नहीं मिलेंगे, यानी कि बहुत ज़्यादा बड़े पेड़ नहीं बन सकते। एडवर्स कंडीशन इतनी ज़्यादा आती है कि इनकी बॉडी साइज है वो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं हो सकती। इसके अलावा अपन और भी कंपैरिजन करते हैं कि इनमें पत्तियां नहीं होती हैं, इनके जो तने हैं वो आपको हरे कलर के दिखाई देते हैं, तो ये कैसे ना कैसे अपना काम चलाते हैं बस। अब देखिए एच टू ओ को बचाने का दूसरा तरीका और क्या होता है, यानी एक तो वाटर को बचा लिया कैसे, डे टाइम में स्टोमेटा को क्लोज करके इन्होंने वाटर को बचा लिया है। दूसरा तरीका क्या होता है कि प्लांट के अंदर ही वाटर रहे, प्लांट की बॉडी से बाहर नहीं निकले। उसके लिए क्या होता है कि ऑस्मोटिक बैलेंस है वो बना के रखना होता है। ऑस्मोटिक बैलेंस बना के रखने का मतलब ये हो गया कि अपन जानते हैं कि ओस्मोलाइट्स होते हैं, ओस्मोलाइट्स होते हैं। ओस्मोलाइट्स का मतलब ये हो गया कोई साल्ट हो गया या कोई भी चीज़ होगी जिसको अपन बोलते हैं ओस्मोलाइट। ये ओस्मोलाइट की कंसंट्रेशन है वो प्लांट बॉडी में ज़्यादा स्टोर कर ली जाती है। अब ओस्मोलाइट्स की कंसंट्रेशन प्लांट बॉडी में ज़्यादा स्टोर कर ली जाएगी तो वाटर का मूवमेंट किधर से किधर होता है, लो ओस्मोलाइट से हाई ओस्मोलाइट्स की ओर। यानी कि आपने पढ़ा होगा कि ऑस्मोटिक प्रेशर, तो ऑस्मोटिक प्रेशर वहाँ ज़्यादा होता है जहाँ पर साल्ट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है। और साल्ट हम अपन किसको बोल सकते हैं, ओस्मोलाइट्स को साल्ट भी बोल सकते हैं, क्योंकि साल्ट है वो ओस्मोलाइट्स का काम करते हैं। तो प्लांट ने अगर अपनी बॉडी में ओस्मोलाइट्स की कंसंट्रेशन ज़्यादा स्टोर कर ली तो जड़ों के अंदर जो थोड़ा बहुत पानी है मिट्टी में, जड़ों के पास में, वह पानी प्लांट की बॉडी में आ जाएगा ऑस्मोटिक प्रेशर की वजह से, क्योंकि अपन जानते हैं कि जो वाटर का मूवमेंट होता है वो लो ऑस्मोटिक प्रेशर से हाई ऑस्मोटिक प्रेशर की ओर होता है, या आप ये बोल दो कि लो साल्ट कंसंट्रेशन से हाई साल्ट कंसंट्रेशन की ओर होता है। इसको अपन बोलते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर। इसके अलावा वाटर का डिफ्यूजन पढ़ते हैं कि वाटर अपनी खुद की हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर मूवमेंट करता है, इसको अपन बोला था डिफ्यूजन। इसके अलावा ऑस्मोटिक प्रेशर। तो वाटर को बचाने का एक दूसरा जरिया इन प्लांट्स में आपको क्या दिखाई देगा कि ऑस्मोटिक प्रेशर को ये हाई करके रखते हैं ये प्लांट अपनी बॉडी में, और ऑस्मोटिक प्रेशर को हाई करने की वजह से वाटर है वो उसकी बचत हो जाएगी। तो इस प्रकार से इनमें हाईली अडप्टेशन पाए जाते हैं कि ये वाटर को किसी भी कंडीशन में बाहर नहीं जाने देंगे, वो वाटर को अपनी बॉडी के अंदर ही रखेंगे। तो अपन देखते हैं कि क्या होता है अडप्टेशन इनके अंदर। तो देखिए, CAM plants keep stomata closed during the day to minimize water loss. जैसा कि हमने बताया ट्रांसपायरेशन को रोकता है तो वाटर के लॉस को मिनिमाइज करता है। They only open at night, यानी कि रात्रि के समय स्टोमेटा को ओपन करके रखते हैं। This means no C O two can enter during the day, यानी स्टोमेटा बंद है तो हमने बताया कि सी ओ टू जो है वो स्टोमेटा के वास्ते रास्ते से आती है, तो अगर स्टोमेटा क्लोज कर दिए तो सी ओ टू भी डे टाइम में अंदर नहीं आ सकती। CAM plants takes in C O two at night, यानी रात्रि के समय सी ओ टू को अंदर लेते हैं। फिक्स इनटू ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, अपन देखेंगे कि क्या ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल होता है और उसमें कैसे फिक्स करके रखता है। This is referred to as crassulacean acid metabolism. अब क्रेसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म का क्या मतलब हो गया कि ये क्रेसुलेसी फैमिली के अंदर आइडेंटिफाई किया गया। हालांकि ये कुछ कैक्टेसी प्लांट के फैमिली के प्लांट्स में भी पाया जाता है केम साइकिल। इसके अलावा ऑर्किडेसी फैमिली होती है उसके अंदर भी केम साइकिल मिलेगी, लेकिन ये सबसे पहले जो है वो क्रेसुलेसी फैमिली के अंदर देखने को मिली, इसीलिए इसका नाम दे दिया क्रेसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म। अब एसिड का क्या मतलब हो गया कि रात्रि के समय इसके अंदर मेलिक एसिड बनेगा। अब देखेंगे कि मेलिक एसिड कैसे बनेगा, तो इन सब चीज़ों के बेसिस पर इसका नाम दे दिया crassulacean acid metabolism. CAM plants के एग्जाम्पल होते हैं सोक्यूलेंट प्लांट। सोक्यूलेंट प्लांट रसीले प्लांट को बोलते हैं, जिसके तने में या जिसके फ्रूट में बहुत ज़्यादा जूस देखने को मिलता है, उसको अपन बोलते हैं सोक्यूलेंट प्लांट। अब जैसे कि आप देखते हो खींप देखते हो, खींप की एक छोटी सी कली को काटती है उसमें तुरंत बाहर अपने आप ही रस निकलना स्टार्ट हो जाता है। केर प्लांट होता है वो भी केम प्लांट होता है। इसके अलावा जो भी प्लांट आपको रेगिस्तान के अंदर दिखाई देते हैं, एकदम से रेगिस्तान के अंदर, वो मोस्ट, मोस्ट ऑफ किसके एग्जाम्पल होते हैं, केम प्लांट के एग्जाम्पल ही होते हैं। CAM adaptation loses the least water, यानी कि कम से कम वाटर को लॉस करना है, as the lowest amount of photo respiration, यानी कि लो अमाउंट ही किसकी करनी है, फोटो रेस्पायरेशन की, क्योंकि फोटो रेस्पायरेशन को केम प्लांट है वो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि फोटो रेस्पायरेशन है वो महंगी चीज़ है। महंगी चीज़ होने का क्या मतलब हो गया कि ये एक्स्ट्रा एनर्जी लेता है। अब एक तो केम प्लांट में वैसे ही फोटोसिंथेसिस की रेट बहुत ज़्यादा स्लो होती है और उसमें अगर फोटो रेस्पायरेशन चलने लग गया तो फिर जितनी एनर्जी मिलेगी वह तो फोटो रेस्पायरेशन ही ले लेगा, फोटोसिंथेसिस तो बहुत ही कम होगा। तो यहाँ पर फोटो रेस्पायरेशन सी फोर में भी नहीं चलता है और केम प्लांट्स में भी फोटो रेस्पायरेशन नहीं चलता। फोटो रेस्पायरेशन ओनली ऑन किस में चलता है, सी थ्री प्लांट्स में चलता है, क्योंकि सी थ्री प्लांट्स के पास में किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती और वो एक टेम्परेरी प्रोसेस होती है लाइट से पौधों को बचाने के लिए। तो वह ओनली किस में चलेगी, सी थ्री प्लांट्स में भी चलेगी photo respiration compare to C three and C four plants. तो ये बात है केम प्लांट्स के बारे में। अब देखिए, close stomata during the day means no C O two entering the plant during the day. अब यहाँ पर अपन देख पाते हैं कि ये स्टोमेटा होता है और स्टोमेटा के जस्ट पास में होती है गार्ड सेल और गार्ड सेल के जस्ट ऊपर होती है सब्सिडरी सेल्स होती हैं। तो स्टोमेटा को बंद रखने और खोलने में किसका रोल होता है, गार्ड सेल का। जब गार्ड सेल्स के अंदर पानी भर जाता है, प्रेशर बढ़ जाता है तो स्टोमेटा खुल जाते हैं, और जब गार्ड सेल्स के अंदर पानी कम हो जाता है, पानी अगर बाहर निकल जाएगा तो स्टोमेटा अपने आप ही क्लोज हो जाएंगे। अब गार्ड सेल्स के यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट रोल होता है कि गार्ड सेल्स के जस्ट पास में क्या होती हैं, सब्सिडरी सेल्स। अब गार्ड सेल्स के पास में सब्सिडरी सेल्स होती हैं तो यहाँ पर सोल्ट की कंसंट्रेशन हाई होती है और सोल्ट की कंसंट्रेशन हाई होने की वजह से यह पानी गार्ड सेल से निकल के सब्सिडरी सेल्स के पास में आ जाएगा। ये जो पानी है वो यहाँ आ जाएगा, ये खाली हो जाएगा तो स्टोमेटा क्या रहेंगे, क्लोज रहेंगे। और गार्ड सेल्स जो हैं वो हरे कलर की भी दिखाई दे सकती हैं आपको, क्योंकि यहाँ पर क्लोरोप्लास्ट होता है। अब यह क्लोरोप्लास्ट भोजन के पर्पज से नहीं होता। अपन ट्रांसपायरेशन पढ़ेंगे तो उसके अंदर हम आराम से देख लेंगे कि ये क्या-क्या चीज़ें होती है, कैसे ये काम करता है, कैसे स्टोमेटा खुलते हैं और कैसे स्टोमेटा बंद होते हैं। यह क्लोरोप्लास्ट भोजन के पर्पज से नहीं बनता, यह क्लोरोप्लास्ट बनता है ओस्मोलाइट्स के संग्रहण के लिए, यानी कि शुगर बनाता है। भोजन से जाहिर सी बात है शुगर बनती है फोटोसिंथेसिस से, तो शुगर बनाता है और वो शुगर को एज ए ओस्मोलाइट्स काम में लेता है। ओस्मोलाइट्स काम में लेने का क्या मतलब हो गया कि यहाँ पर बहुत सारी शुगर बना लेगा, जिसकी वजह से ओस्मोलाइट बन जाएंगे यहाँ पर, और ओस्मोलाइट्स बन जाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट के अंदर से पानी यहाँ आकर इकट्ठा हो जाएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा पानी अगर इकट्ठा हो गया तो क्या होता है कि स्टोमेटा खुल जाएगा और स्टोमेटा खुलने की वजह से ट्रांसपायरेशन आसानी से हो जाएगा। तो यहाँ पर जो क्लोरोप्लास्ट होता है उसका पर्पज कुछ और ही होता है, हालांकि बनाता ये भी शुगर ही है लेकिन इसका पर्पज कुछ और होता है। लेकिन यह उन प्लांट्स में होता है जिसके अंदर पानी की प्रचुर मात्रा होती है, यानी कि सी थ्री प्लांट्स के अंदर ट्रांसपायरेशन बहुत ही आसानी से हो सकता है। अब आप एक प्लांट की तरफ देखिए, यानी कि इमेजिन करके सोच सकते हैं कि एक केम प्लांट की आप कैर को देख सकते हैं, किसी कैक्टस यानी कि खींप के पौधे को भी आप देख सकते हैं। कैक्टस के अलावा जो भी आपको केम प्लांट आसपास में दिखाई दे सकते हैं उस प्लांट की तरफ देखते हुए आपको पता चल जाएगा कि उसका क्या-क्या अडप्टेशन होता है। तो केम प्लांट की खास बात ये होती है कि आपको तने हरे कलर के दिखाई देते हैं, क्योंकि पत्तियों के अंदर स्टोमेटा होते हैं, वाटर लॉस होता है, तो ये फोटोसिंथेसिस ज़्यादातर है वो स्टेम के अंदर ही करते हैं। लेकिन अगर कभी कभार पानी खूब आ गया, इनको पानी खूब मिल गया, जैसे कि अचानक से कोई बारिश हो गई, तब ये छोटी-छोटी पत्तियां हैं वो बाहर ज़रूर निकाल सकते हैं और इनकी पत्तियां जो है वो कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं। और कांटों में रूपांतरित हो जाएंगी तो इसका मतलब ये भी इनका एक अडप्टेशन हो जाएगा कि ये वाटर लेस को, वाटर लॉसेस को बचाती हैं। तो इनके स्टेम जो हैं वो फोटोसिंथेसिस करते हैं। इसके अलावा इनकी जो पत्तियां हैं वो छोटे कलर की, छोटी साइज़ की दिखाई देती हैं, और छोटी साइज़ की वो इसीलिए दिखाई देती हैं कि फोटोसिंथेसिस की रेट है वो थोड़ी कम करके रखी जाए। फोटोसिंथेसिस ऑलरेडी ही कम ही होता है उनमें। इसके अलावा पत्तियों के ऊपर क्यूटिकल का आवरण रहता है और क्यूटिकल के आवरण रहने की वजह से लाइट इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा इफेक्ट नहीं कर पाती। इसके अलावा स्टोमेटा भी बंद करके रखे जा सकते हैं क्यूटिकल के आवरण की वजह से, तो ये भी इनका एक अडप्टेशन होता है। इसके अलावा आप क्या देख सकते हैं, इन प्लांट की जो साइज होती है वो साइज भी बहुत ज़्यादा छोटी होती है। तो ये सारे के सारे अडप्टेशंस जो हैं वो अपने को कहाँ पर देखने को मिलेंगे, केम प्लांट्स के अंदर देखने को मिलेंगे, जो कि अपनी एडवर्स कंडीशन के अंदर भी ग्रोथ करने में सक्षम होते हैं। अगर यह कंडीशन सी थ्री प्लांट्स को अचानक से मिल जाए तो फिर वो प्लांट है वो ग्रोथ नहीं कर पाएगा। तो देखते हैं कि स्पीशीज है, कैक्टस हैं, सुक्यूलेंट प्लांट यानी कि जो रसीले पादप हैं, क्लूसिया, टेक्विला, अगेव, पाइनएप्पल, जो अपन पाइनएप्पल रोज़मर्रा की ज़िंदगी में काम में लेते हैं वो केम प्लांट का एग्जाम्पल होता है। इसके अलावा केम साइकिल के अंदर कौन सा एंजाइम काम करता है, फॉस्फोइनोल पायरुवेट कार्बोक्सिलेज यानी कि पेप्केज एंजाइम भी यहाँ पर काम करता है। प्रोसेस क्या होती है, फोर फेजेस के अंदर, that are tied to available sunlight, यानी कि देखते हैं कि सनलाइट अवेलेबल होगा तो क्या होगा, सनलाइट नहीं होगी तो फिर क्या होगा। तो सनलाइट की प्रेजेंस में plant collect CO two during the day And then fix CO2 at night as a four carbon intermediate. यानी कि स्टोमेटा के थ्रू तो प्लांट CO2 को लेंगे रात्रि के समय और उसको फिक्स कहाँ किया जाएगा, डे में ही उसको फिक्स किया जाएगा। यानी कि सी थ्री साइकिल तो अपन जानते हैं कि कैसे चलती है, डे टाइम में ही चलती है। वेयर कार्बन इज फिक्स्ड, पार कार्बन को फिक्स करके वैक्यूल्स के अंदर स्टोर कर दिया जाता है, प्लांट की वैक्यूल्स। तो केम प्लांट के अंदर वैक्यूल्स का इंपॉर्टेंट रोल होता है। वैसे प्लांट के अंदर वैक्यूल्स, सबके अंदर ही वैक्यूल्स का इंपॉर्टेंट रोल होता है, इसीलिए प्लांट सेल की जब आप स्टडी करते हैं तो अपने को एक चीज़ ये डिफरेंस देखने को मिलती है, यानी एक दो डिफरेंस देखने को मिलेंगे एनिमल सेल से प्लांट सेल किस फॉर्म में अलग है। एक तो सेल वॉल मिलती है जो एनिमल सेल के ऊपर सेल वॉल नहीं होती। एक आपको सबसे बड़ा एरिया दिखाई देगा और वो एरिया किसका दिखाई देता है, वैक्यूल्स का। तो प्लांट्स के अंदर सबसे बड़े साइज का सेल ऑर्गेनल्स जो होता है वो एक टाइप से कौन सा होता है, वैक्यूल्स का होता है। जो एक्स्ट्रा मटेरियल होता है उसको भी स्टोर करके रखता है। जो फेगोसाइटिक प्रोसेस होती है, जो भी फेगोसाइटिक प्रोसेस है वह एक भी कंप्लीट कौन करेगा, वैक्यूल्स ही करते हैं। तो वैक्यूल्स का इंपॉर्टेंट रोल होता है प्लांट्स के अंदर, एनिमल्स के अंदर इनके कंपैरिजन में उनका कम होता है, तो इनमें लेस डेवलप्ड होती हैं। तो ये बात की हम आपने केम प्लांट के एडेप्टेशन के बारे में। अब अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे कि ये केम प्लांट्स के अंदर फोटोसिंथेसिस कैसे होता है, नाइट टाइम में फोटोसिंथेसिस कैसे होता है, डे टाइम में फोटोसिंथेसिस कैसे होता है। तो सी फोर साइकिल से केम साइकिल है वो कुछ ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। उसके अंदर मीजोफिल सेल्स और बंडल सी सेल्स में काम चल रहा था, इसके अंदर अपन देखेंगे कि डे टाइम और नाइट टाइम में काम चल रहा है, बाकी सेम टू सेम है। दो चार चीज़ें अपने को ध्यान में रखनी है, जैसे कि मान लो एंजाइम भी सेम है, सी ओ टू के फिक्स होने का मैटर भी सेम है, जैसे कि उसके अंदर भी फोर कार्बन इंटरमीडिएट बन रहा था, इसके अंदर भी फोर कार्बन इंटरमीडिएट बन रहा है। इसके अंदर बस एक वैक्यूल्स का ध्यान रखना कि वैक्यूल्स के अंदर स्पेशल क्या चीज़ होती है, उसके बारे में अपन स्टडी करेंगे। तो आज के वीडियो में आज इतना ही करेंगे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में केम प्लांट्स के फोटोसिंथेसिस के लेकर।